हलो दोस्तो वेलकम तो स्ट्रेटी निवर्स मदब्रदेश की नंबर बन चनल फॉर डेली करन टक्रिया और स्ट्रेटिक जी की इस वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम जानेगे महत्पूर्ण संग्ठनों महत्पूर्ण नारे और देशों की वीच ज है दोस्तो यह वीडियो बहुत ही शौट तरीके से बनाएगा ताकि आप जिस भी एक्जाम में देने जाते हैं उससे पहले यह रट कर जाएं या वीडियो देखकर जाएं तो आपके हर एक एक्जाम में कॉश्चन पूछा जाएगा दोस्तो मेरी गैरंटी है इस वीडियो सबसे पहले बात करते हैं आत्मी है सभागी आत्मी सभागो राजा राम मोहन राय के द्वारा बनाए गया था ब्रह्म समाज को भी राजा राम मोहन राय के द्वारा बनाए गया था तो इन दोनों को राजा राम मोहन राय के द्वारा बनाया गया है तत्त्त बोधनी सभागी बिनलात प्रेगोरुजी के द्वारा बन करनेदर ने इस मिशन के स्थापना की थी सत्य गbelt जर्तांठी इ можно की तुछारा की गई थी घृभारती के स्थापना की दोस्तो यह बहुत सरी समाज या सुसाइटी निस्टापना कि गई उनके बारे बात कर रही है अदी समाज और प्रंब समाज इन दौनों की इस थापना देविदनार टेघुझी कि द्वारा की गई थी हिंद्व महासबह मदन मुहन मालविये के द्वारा की गई है दोस्तो भाती संग सुनेलनाथ बनर जी ने बनाया है एसियाटिक सोसाइटी बिलियम जोन्स के द्वारा बनाये गई थी सर्वेंट ओफ इंडियन सोसाइटी के स्थापना गोपालकृष्ण गोखले जी की द्वारा की गई गदर पार्टी लाला हर्दियाल जी की द्वारा बनाई गई अभीना भारत की स्थापना बीडी सावरकर जी की द्वारा की गई थी इसके अलावा कुछ और important है Muslim League की स्थापना सरीम उल्लाखा की द्वारा की गई थी खिलाफ अंदूलर अली बंदू की द्वारा बनाये गया था वही आजाद हिंद फौज की स्थापना रास बिहारी भोस ने की थी तो यह भी important है दोस्तो कई लोग इसको बोलते हैं आजाद हिंद फौज की स्थापना सुभास चंदर भोस की द्वारा की गई थी लेकिन यह गलत है इसकी स्थापना पहले आजाद हिंद फौज यानि इसकी स्थापना पहले रास बिहारी भोस की द्वारा की गई थी से पहले बनाए गए थे और आजादी के बाद भी बनाएगां सभी नारों के बारे में हम आज बात करेंगे करो या मरो भारत छोड़ो यह नारे जो दिये थे महात्मान गाधी मोहंदाश करमचंद गांधी जी के द्वारा दिये गए यानि दोस्तो कौन जिएगा जब इंडिया मर जाएगा ये दोस्तो नारा जबाहरलाल नहरूप जो हमारे पहले प्रधानमंत्री थे उनके द्वारा दिया गया था इंकिलाब जिंदाबाद ये भगत सेंग के द्वारा दिया गया था वेदो की और लोटो दयानंद सरस्वती जी के द्वारा यह नारा दिया गया था, सुराज हमारा चन्मसित अधिकारे, इसे बाल गंगाधर तलग जी के द्वारा दिया गया था, सारे जहां से अच्छा हैं दोस्ता हमारा, मुहमद, एकवाल ने यह नारा दिया था, विजय, विश्व, तरंगा प्यारा, शामलाल पा नारे हैं वह हमारे सुभास चंद्रबोष सुभास बागू के द्वारा बनाए गए थी तो most important है दोस्तों जिसमें से ये जैहंद और तुम मुझे खूंदो मैं तुम्हें आ जा दी दूगा दोस्तों ये वाला नारा तो बहुत फीमस है हम छोटी थे तब ये नारे बहुत य गया था दोस्तों इसी जो स्टैंपन होने ये नारा दिया था उसके थोड़े कुछ दिन बाद इनकी म्रत्यों भी हो चुगी थी तंड़ा लगने की बज़े से सरफरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है रामपरसाद विश्मिल के द्वारा ये नारा दिया गया था बंद ठ्वर के द्वारा ये लिखा गया है लिज्धि-हhower इंदु-हिंदृस्टान ये दोस्तों भारत आद mesmo हरश्चंडर ये एक लेखक भी इनके द्वारा ही ये नारा दिया गया है आरा महरा में जवाला नहरू के द्वारा दिया गया है जैजवान जैकेसान ये लाल बहादर सास्त्री जी के द्वारा नारा दिया गया था ये नारा दोस्तों आपको दादे 1964 में जो हमारा चाइना वार हुआ था उसी के समया है लाल प्राइब और सास्त्री जो नारा दिया गया था जैजवान जैकेसान था उसमेहार अठल धीया जैविज्द Benson गया नारा हो गयां जैजब्ञान जैविज्दोर गया प्रधानमंती नरेंद्र मोदी जी ने जय अनुसंधान जोड दिया तो यह नया नारा बन गया जय जवान जय किसान जय विज्ञान और जय अनुसंधान यह जो नारा है वह है नरेंद्र मोदी जी की द्वारा दिया गया यह एक डूपते हुए बैंक का अग्रियम चेक है यह नारा जो है वह महत्मागादी जी के द्वारा दिया गया था बेसिकली दोस्तो यह एक point है या एक बात करने का तरीका था महत्मागादी जी का उसे यह नारा समझ लिया गया मेरा अंत्यमुद्धिष प्रक्तिक व्यक्ति का आसू पूछना है यह जो है यह हमारे जवाहला नेहरू प्रतम प्रदानमंत्र जी की द्वारा कहा गया था देश की पूजा ही राम की पूजा है मदलान धींगरा की द्वारा यह नारा दिया गया था संपून क्रांती जैप्रकास नारान जी की द्वारा यह नारा दिया गया था जय जगत ये विनोभा भावे के द्वारा कहा गया तो दोस्तो ये हमारे कुछ नारे थे जिसमें हमने important नारों के बारे में जाना है चलिए अब बात करते हैं देश के भी जितने भी सीमाई हैं उनकी बारे में जितनी भी हमारे इंपोर्टेंट जो सीमा हैं उनकी बारे में हम चाचा करेंगे दोस्तो हम सबसे पहले बात करेंगे भारत की जो रेखा हैं उनके बारे में तो मैक मुहन जो रेखा है वह भारत और चीन के बीच लगती है रेट करेफ जो रेखा है वह भारत और पाकिस्तान की बीच लगती है डूरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान की बीच लगती है दोस्तो कई लोग इसको बोलते हैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच डूरंड रेखा है लेकर ये गलत है भारत और अफगानिस्तान के बीच डूरंडे रिखा है क्योंकि पीयो के जो है वह भारत का ही है फिटन वर्क लैंड जर्मनी और पूलेंड के बीच है 38 वी समनांतर रिखा या अक्तर और दक्षन कोडिया के बीच है दोस्तो अब ये जो दो रिखा हैं यहां से टेक्जाम में क्वेशन पूछाई जाता है इनको याद करने की ट्रेक्ट क्या है भारत जो हमारे जबाला नहरूजी थे उनने कहा था कि भारत और चीनी भाई भाई तो दोस्तो हिंदी नाम चीनी का भी हो सकता है तो मैक मोहन ये मोहन हिंदी नाम है तो भारत की जो रेखा है वह जो मैक मोहन रेखा है हिंदी नाम की वो लगती है चीन से एक ये हुए भारत के जो पाकिस्तान के साथ रेखा है वह रेड क्लेफरिंग नाम से लगती है क्यू इंदी नाम की रिखा भारत और चीन के बीच है अब ये नाम क्या है मैं कमोवन तो दोस्तों ऐसी ही ट्रेक मैं कभी कभी अपने लिए याद करने के लिए याद करता हूं या रखता हूं तो आप भी ये कॉपी कर सकते हैं नेक्स्ट दोस्तों 89 समानंतर रेक है उत्री अमेरिका और कनाड़ा के बीच है 17 वी अक्छांस रेका उत्री व्यतनाम और दक्ष्णी व्यतनाम के बीच है मैगिनूट और साइस फ्रिंड लाइन ये जर्मनी और फ्रांस के बीच है और नीस लाइन ये जर्मनी और पोलेंड क बीच है तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बहुत सारे पॉइंट्स की बारे में जाना जैसे भारतिय नारे कौन से इसके समाज की स्थाबना की और जो भी देश है उनके बीच कौन-कौन से रिखार उसके बारे में वीडियो आपको पसंद आता है तो सब्सक्राइब पीजी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल सब्सक्राइब जरू कीजिए दोस्तों मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में सब्सक्राइब जरू कीजिए